हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो चलिए आज हम आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं O3 Plus bleach. इसको किस तरीके से करते हैं? तो इस तरीके से देखिए, डिब्बे में से तीन डिब्बी निकलेगी, एक छोटी सी होगी और एक एक्टिवेटर का होगा और एक जेल फॉर्म में होगा। तो सबसे पहले हम फेस को क्लीन करेंगे। सबसे पहले Bleach करने से पहले फेस को क्लीन करना चाहिए एकदम अच्छे से, नेक पे, कान के पास है, पूरा जो है अच्छे से फेस को क्लीन करिए। जहाँ जिस जिस एरिया, जिस एरिया पे आपको जो है Bleach लगाना है वहाँ पहले अच्छे से क्लीन करना है। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। और इस तरीके से कि जो छोटी सी डिब्बी है इसको जो है इसमें से थोड़ी थोड़ी सी क्रीम निकालिए और इस तरीके से पूरे फेस पे फैला दीजिए। इस इस क्रीम से हमें मसाज नहीं देनी है, बस इस तरीके से हम इस क्रीम को लगाएंगे जैसे कि हम स्किन के अंदर एक क्रीम जो है एब्जॉर्ब हो जाए, स्किन के अंदर क्रीम चली जाए। तो बहुत टाइम तक हमें इससे मसाज नहीं देना, बस ऐसे पूरे फेस पे लगा देना है। और इस तरीके से अपने हाथ को चलाएं कि क्रीम जो है स्किन के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए, बस इस यही करना है। सबसे पहले ये करेंगे। और ये जो Bleach है, इस Bleach को जो है हम हर स्किन पे कर सकते हैं। जैसे कि ये जेल फॉर्म में है तो इसे हम ऑयली स्किन पे भी कर सकते हैं, लेकिन उस टाइम जो है कस्टमर के फेस पे पिंपल्स अगर बड़े-बड़े दाने उस फेस पे होंगे तो नहीं करना है। बाकी जो है हम हर स्किन पे कर सकते हैं, सेंसिटिव स्किन पे भी कर सकते हैं, ऑयली स्किन पे भी कर सकते हैं, ड्राई पे भी कर सकते हैं, कॉम्बिनेशन वाली है तो उस पर भी कर सकते हैं। हर स्किन पे हम इस Bleach को कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमने क्रीम को जो है अच्छे से पूरा फेस के अंदर, स्किन के अंदर जो है एब्जॉर्ब हो गई है। इस तरीके से हम अपने हाथ को देखिए हल्का हल्का मसाज देते हुए, बहुत ज़्यादा मसाज नहीं देना, बस ये क्रीम को अंदर स्किन के अंदर चली जाए। और इसके बाद देखिए ये जो है जो दूसरा डिब्बा है ये, ये जेल फॉर्म में है। तो इस तरीके से जितना आपको फेस के अकॉर्डिंग आप निकाल लीजिए कि कितना फेस पे लग जाएगा एक अंदाज़ से। तो हमने देखिए इसमें दो ब्रश में मतलब एक चम्मच के बराबर लिया है कि जितना इनके फेस पे लग जाएगा, और इतना एक्टिवेटर को लिया है। एक्टिवेटर को इस तरीके से देखिए चुटकी से उठाइए, तो हमें इनके फेस के हिसाब से तीन चुटकी डालना है। तो ये देखिए तीन चुटकी है, इसको हम इस तरीके से डाल दिए हैं और एकदम इसको अच्छे से मिलाना है। इसको एकदम अच्छे से मिलाना है, जैसे कि एक्टिवेटर के छोटे-छोटे कण रह जाते हैं तो वो कण ना रह जाए। एकदम अच्छे से दोनों एक्टिवेटर और जेल को मिलाइए, कम से कम दो से तीन मिनट तक मिलाइए इस तरीके से। और पहले से Bleach बना के ना रखिए, जैसे आप पहले क्रीम को फेस पे लगा लीजिए, उसके बाद फिर करिए, जैसे थोड़ी देर तक स्किन के अंदर क्रीम एब्जॉर्ब हो जाएगी और कुछ टाइम उसको मिल जाएगा। तो इस तरीके से लगाने के बाद ही क्रीम को, Bleach को बनाइएगा, तब जो है लगाइएगा। तो इस तरीके से देखिए हमने इसको तीन चार मिनट तक इस तरीके से मिला लिया है और ये अच्छे से मिल चुका है। और इस तरह देखिए जब हम Bleach लगाते हैं तो तरीका हमारा यही होता है। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम जो है चिन के पास से जो कान के साइड वाले जो बाल होते हैं मतलब वहाँ से हमें स्टार्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे बाल थोड़े होते हैं और हार्ड भी होते हैं, किसी किसी के हार्ड होते हैं, ये होता है, तो इसलिए यहाँ से स्टार्ट करिए। और तरीका यही है, जब भी आप ब्लीच लगाइए तो पहले यहीं साइड से ही स्टार्ट करिए, ये नहीं कि आप डायरेक्ट जो है चिक्स के ऊपर से स्टार्ट कर दीजिए, वहाँ से नहीं करना चाहिए। जिस तरीके से आपको वीडियो में दिख रहा है ब्लीच लगाने का यही तरीका है। और जैसे कि हमने आपको बता दिया, ये आप हर स्किन पे कर सकती हैं। जैसे पिंपल्स स्किन वाली, जिनकी पिंपल्स वाली स्किन है उन पे आपको नहीं करना है, बाकी आप ऑयली स्किन पे कर सकते हैं, बस केवल दाने नहीं होने चाहिए उस टाइम। और सेंसिटिव स्किन के लिए आपको इस तरीके से करना है, जैसे कि आप अगर हर, हर स्किन को आप 10 मिनट दे रही हैं तो उस पर आपको 5 मिनट देना है। अब ये जो ब्लीच है, इस ब्लीच से O3 bleach से जो जो साइड वाले बाल होते हैं, जैसे और ब्लीच हम करते हैं तो बहुत ज़्यादा ब्राउन हो जाता है, तो इस ब्लीच में ये चीज़ नहीं है, आपका कलर फेयर होगा, बाल आपके जो है भूरे नहीं होंगे। जैसे कि आप अगर धूप में खड़ी होती है तो वो एकदम अलग से दिखता है, तो बड़ा गंदा लगता है, तो उस तरीके से इसमें नहीं होने वाला है। और इस तरीके से देखिए पूरे फेस पे फैला लीजिए। और जैसे आप लोग को देखिए वीडियो में दिख रहा है कि जब आप इस ब्लीच को फेस पे लगाएंगे तो पता नहीं चलेगा कि फेस पे कोई क्रीम लगी हुई है, क्योंकि ये जेल फॉर्म में है इसलिए। तो सेंसिटिव स्किन पे आपको केवल 5 मिनट छोड़ना है, इनकी स्किन पे हम 10 मिनट तक छोड़ेंगे। और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो उनके पे भी आप 5 से 6 मिनट तक छोड़िए, इससे ज़्यादा ना छोड़िए। और ये इनकी स्किन नॉर्मल है, इनके फेस पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इनके फेस पे हम 10 मिनट तक छोड़ रहे हैं। और इससे जो है, जैसे हमने आपको बता दिया है, इस ब्लीच से आपके बाल ब्राउन नहीं होंगे, इससे आपका कलर फेयर होगा। तो इस ब्लीच को केवल फेस पे ही लगाएं। जैसे अगर आप अपने बैक एरिया पे लगाना चाह रहे हैं तो बैक एरिया पे इसे ना लगाएं तो ही अच्छा है, क्योंकि उसके लिए आप अलग ब्लीच बनाइए, उसको लगाइए। और इस तरीके से देखिए जो है हमने पूरे फेस पे इनका फैला दिया है। और लास्ट में फिर हम जो है गुलाब जल कॉटन में लेंगे और खीरा भी हम रख सकते हैं, तो हम गुलाब जल कॉटन में लिए हैं। इस तरीके से आँखों के ऊपर रख दिए हैं। 10 मिनट तक हम इसको छोड़ेंगे और ये हमारा 10 मिनट हो चुका है। तो अब देखिए क्रीम जैसे सूखी है तो हल्की हल्की कहीं कहीं पता चल रही है कि हाँ क्रीम लगी है। तो जिस टाइम आप लगाएंगी तो उस टाइम पता नहीं चलता है कि हम अपने फेस पे कुछ लगा रहे हैं। इस तरीके से देखिए जो है काफ़ी क्लीन दिख रहा है, शाइनिंग भी दिख रही है। ये ब्लीच अच्छी है, इसमें जो है शाइनिंग बहुत ज़्यादा होती है। O3 का कोई भी प्रोडक्ट हो, जैसे कि आप, हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप, क्योंकि थोड़ा महंगा है, O3 का प्रोडक्ट जो है थोड़ा महंगा है तो हर कोई नहीं करा सकता है। तो इस तरीके से O3 के जो भी प्रोडक्ट है, बस ये केवल बता रहे हैं। इसका फेशियल ब्लीच सब बहुत अच्छे हैं, इसमें शाइनिंग बहुत ज़्यादा रहती है और ये थोड़ा लंबा टाइम चलता है।
और इस तरीके से हमें क्लीन कर लेना है जो है पूरे फेस पे। और ब्लीच करने के बाद हमें फेस को क्लाइंट से बता देना है। अगर वो क्लीनअप लेती हैं, फेशियल लेती हैं तो बहुत ही अच्छा है। अगर वो क्लीनअप फेशियल नहीं लेती हैं तो कस्टमर को जो है ब्लीच करने के बाद इस तरह ऐसे ही स्किन को नहीं छोड़ देना है। उस पर आपको मसाज वाली थोड़ी सी क्रीम लेनी है और उसमें अगर डाल लीजिए तो बहुत ही अच्छा है। जो है सीरम को डालिए दो बूंद और फिर पूरे फेस पे पाँच मिनट के लिए मसाज दे के छोड़ दीजिए। और अगर आप लोग घर पे कर रही हैं तो घर पे भी कोई एक मसाज क्रीम रखिए, जिससे कि ये आप जब ब्लीच कर रही हैं, ब्लीच करने के बाद थोड़ा सा मसाज फेस को ज़रूर चाहिए होता है। ब्लीच को डायरेक्ट नहीं छोड़ते हैं। और वैसे ही इनका अभी फेशियल होने वाला है तो इसलिए हम अभी आपको इनके फेस पे कुछ नहीं दिखाएंगे। आपको वीडियो में यही दिखेगा कुछ नहीं लगा रहे हैं, क्योंकि इनका फेशियल हम करने वाले हैं। वो भी वीडियो आप लोग के साथ हम शेयर कर चुके हैं। अरोमा का, ब्राइडल अरोमा का वो था फेशियल, तो वो हमने कर चु कर चुके हैं, वो आप लोग के साथ शेयर भी कर चुके हैं। और ये ब्लीच वाला है, ये भी शेयर कर रहे हैं। और आप लोग प्लीज़ थोड़ा प्यार दीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए, जिन लोगों को ज़रूरत है, जो लोग सीख रहे हैं उन लोग के साथ शेयर करिए। तो इस तरीके से देखिए हमने पूरे फेस को क्लीन कर दिया है और काफ़ी शाइनिंग आप लोग को दिख रही होगी।